नमस्कार भारत के पहले मुबाइल न्यूज चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूज बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हरलाइन्स पर आइस-आइस के टॉप लीडर आतंकी हाफिस साइथ के मौत की खबर, अमेरिकी ट्रॉन हमले में मौत की खबर, संगठन ने खबरों का किया खंडल, पहले भी आई थी मौत की खबरे पाकिस्तान के गिर्गिट बालस्तान में विरोध प्रदर्शन तेज लगे पाकिस्तान वापस जाओ के नारे भारत से मानवाधिकार हननन के मामले में सायूक तराश्टर में उठाने की मार्ग जजो की न्यूक्ति के मामले पर सुप्रीम कोट सक्त सरकार का नयापालिका के बीच टक्राफ कि सिती केंद्रों से पूछा किस ने रोके रखी है कॉलिजियम की सिफारिश क्यों रुखी है जजो की न्यूक्तियां बिटेन ने प्रसिद सरोध वादक उस्ताद अमजद अलिखा का वीज़ा आवेदन ठुकराया उस्ताद ने उचा योग के रवईये पर जोताई है रानी विदेश मंत शिश्मा स्वराज से मदद की लगाई गुहार और रियो अलम्पिक मिसानी और बुपन्ना की जोड़ी मिक्स और डबल्स के सेमिफवानल में बिटेश जोड़ी को दी शिकास पदक की उमीद बड़ी अमेरिकी रक्षो मुखाले पेंटगन से ISIS ग्रूप के टॉप लीद आतंकी हाफिस साईद खान की मौत की खबर आ रही है पेंटगन के मताबिक पिछले महीने हुए ड्रॉण हमले में पाकिस्तान और अफगानिस्तान में आतंकी संगठन को प्रमोट करने वाले हाफिस साईद की मौत हो गई है पेंटगन के प्रवक्तार गार्डन ट्रावबेज ने हवाई हमले में हाफिस की मौत की पुष्टि की है गौरतलब है कि ये ड्रॉण हमले आतंकीयों को सबक सिखाने के लिए अमेरिका की ओर से किये गए थे वह इसलामिक स्टेट का कहना है कि हाफिस साईद खान जिन्दा है और ड्रॉण हमले में एक अन्य आईएस के वरिष्ट आतंकी की मौत हुई है गौरतलब है कि इससे पहले भी हाफिस की मौत की खबरे आ चुकी है पाकिस्तान के गिल गिट वादस्तान में विरोध प्रदर्शन तेज हो गया है जहां प्रदर्शन कारियों ने पाकिस्तान वापस जाओं के नारे लगाए साथ ही बाबा जन की रिहाई की मांग की है बाबा जन को पाकिस्तान की सुप्रीम कोट ने चॉलिस साल की सदा सुनाई है लोगों की आवाज दबाने के लिए सेना और पुलिस बल का जम कर इस्तमाल किया जा रहा है प्रदर्शनकारियों का कहना है कि ना तो उनका विकास हो रहा है और ना ही यूवाओं के पास रोजगार है यूवाओं के पास आगे बढ़ने का कोई रास्ता भी नहीं है बलोज नेता ने कहा है भारत को मानवादिकार हनन का ये मामला सायुक्त राष्ट्र में उठाना चाहिए पाकिस्तान के एक्षीष राजुनयग ने कहा कि उनका देश परमानु पररेक्षण पाधिपक्षे रोग को लेकर भारत के साथ समझाता करने को तैयार है प्रधान मंत्री के विदेश मामलों के सलहकाय सर्टाज अजीज ने कहा हमने आगे के परेक्षणों को ले कर एक पक्षिया पाबंदी घोशित की है पाकिस्तान अपने एक पक्षिया रोख को भारत के साथ विपक्षिय समझोते में बदलने पर विचार करने को तैयार है पिछले सब्ता हुए राजदूतों के सम्मेलन के बारे में मीडिया को बताते हुए अजीज ने कहा कि बैठक में ये बात सामने आई कि पाकिस्तान निरंदर रूप से CTBT का समर्थन करता रहा है और वर्ष 1996 में संयुक्त राष्ट्र महसभा द्वारा इसे स्विकार किये जाने के वक्त भी इसके पक्ष में मत दिया था हाई कोट और सुप्रीम कोट में जजों की न्यूक्तियों के मामले पर नयापालिका और सरकार के बीच टकराव अब और तेज हो गया है शुकरवार कोदेश के मुख्य नयाधिश टीयस ठाकुर समेती इन जजों की बेंच ने सरकार से पूछा कि कोलेजियम की सिफारिश के बावजूद अब तक 55 जजों की न्यूक्तियां क्यों नहीं हुई है सुप्रीम कोट ने कहा कि कोलेजियम ने हाई कोट में जजों की न्यूक्ति के लिए 55 लोगों की लिस्ट भेजी थी लेकिन केंद्र ने अब तक इस पर कुछ नहीं किया सुप्रीम कोट ने अटर्णी जोर्नल से कहा अब समय आ गया है कि अदालत इसमें दखल दे और नियाई का देश दे कोट के आकरमक तेवर देखकर अटर्णी जोर्नल ने कोट को आश्वासन दिया कि वो सुप्रीम अथारिटी के सामने मामले को ले चाहेंगे और चार हफ़ते में जबाब देंगे टाइम्स आफ इंडिया अखबार समय के मैनेजिंग डिरेक्टर विनीथ जैन गुरुवार को ट्विटर पर लोगों के निशाने पर आ गए जैन ने गुरुवार को अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर एक पोल किया जिसमें उन्होंने पूछा अगर पाकिस्तान भारत में आतंकी भेज कर मुश्किले पैदा करता है तो क्या भारत को भिभारती आतंकीयों को पाकिस्तान भेजना चाहिए ट्विटर पर उनके इस सवाल का जवाब लोगों को हाँ या ना में देना था इसे पहले जैन ने ट्विट किया हमें यूद किये बिना पाक को सबक सिखाना होगा चाहे गुरिला यूद से या अमेरिका द्वारा अत्याधिक दबाव दिलवा कर जैन के पोल पर कई ट्वि खरीदारों को पैसा नहीं लोटा सकती यूनिटे की ओर से पेश वरिष्ट अधिवक्ता अभिशेक मनुसिंग भी ने नयमूर्ती दीपक मिश्वरा तथा नयमूर्ती यू यू ललित की पीट के समक्ष कहा हमारे पास पैसा नहीं है यदि हमारे पास पैसा होता तो हम फ्ल से कितना पैसा लेना है बिशिसी आए को बड़े सुधारवादी कदम लागू करने के लिए अब उच्चतम नयाले द्वारा न्युक्त लोधा समीती की समाए सीमा का सामना करना पड़ रहा है तब दुनिया के सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ट के अध्यक्ष अनुराग ने कहा जिन लोगों ने कभी खेल नहीं खेला वे बोर्ट का संचालन करने का प्रयास कर रहे हैं बीशिसी आई की जोड़े काचने का प्रयास किया जा रहा है उच्चतम नयाले ने बीशिसी आई में आमुल चुल बदलाव की लोधा समीती की अधिकांच सिफारिशों को स् समीफानल ने पहुँच गई है कौर्टर फाइनल के एक एहम मकाबले में सानिया और बोपना की जोड़ी ने एंडी मरे और हिथर वाटसन की जोड़ी को एक तरफा मकाबले में सिकश्ट दी सानिया मिर्जा और रोहन बोपना की भारतिया जोड़ी ने हिथर वाटसन और ए आस्ट्रेलिया जोड़ी सामन्त हस्ट उसर और जौन्थान पियर्स को माद्दी थी इस न्यूज बुलिटिन में फिल हाल इतना ही ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए जोड़े रही मेट्रो टीवी से नमस्कार